हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरी वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपको प्रॉपर्टी खरीदने से पहले किन किन डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करना बहुत ज़रूरत है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी खरीदने जा रहे हैं, कोई प्लॉट खरीदने जा रहे हैं, कोई फ्लैट खरीदने जा रहे हैं, तो आपको इन इन बातों का ध्यान रखना है और आपको इन इन डॉक्यूमेंट्स को ज़रूर वेरीफाई करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको वहाँ पर टाइटल जो है प्रॉपर्टी का वो चेक करना चाहिए। हाँ जी, अब आप सोचेंगे कि प्रॉपर्टी का जो टाइटल है उसका क्या मतलब है। प्रॉपर्टी के टाइटल का मतलब है कि जो रियल में आपको प्रॉपर्टी सेल करने की ट्राई कर रहा है, क्या सही में प्रॉपर्टी उसके नाम है, क्या सही में उसके नाम प्रॉपर्टी है। सिर्फ उसी के नाम नहीं, जो पिछले की जो पिछले साल की तीस ट्रांजैक्शंस हो चुकी हैं उनके बारे में भी आपको वेरीफाई करना चाहिए कि पिछले तीस साल में जो प्रॉपर्टी है कहाँ से किसके थ्रू किसको मिली है। ठीक है, तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको सबसे पहले स्टेप क्या करना पड़ेगा, इसके लिए सबसे पहले जो आपको स्टेप है वो उठाना पड़ेगा। सबसे पहले तो जो पर्सन है आपको वो जो रजिस्ट्री है उसके नाम पर वो चेक करनी चाहिए। उस रजिस्ट्री में आपको उस प्रॉपर्टी की लोकेशन, उस प्रॉपर्टी का एरिया, उस प्रॉपर्टी की जो भी साइड लगते रोड्स हैं वो, उस प्रॉपर्टी की जो भी प्रॉपर लोकेशन है आपको प्रॉपर कैलकुलेट करनी है जो कि बाय ओनर आपको बताई गई है। और फ्रेंड दूसरी बात ये आ जाती है, उस रजिस्टर्ड जो जो भी आपको रजिस्टर्ड डीड दिखाता है वो किसी भी फॉर्म में हो सकती है। आपको ये देखना है कि वो सेल डीड है, ट्रांसफ़र डीड है या गिफ्ट डीड है, रिलीज डीड है, क्या कौन सी डीड है वो, और वो प्रॉपर रजिस्टर्ड है या नहीं है, कहीं वो फेक तो नहीं है, आपको ये चेक, पक्का चेक करना है। अब यहाँ पर आप टाइटल देख रहे हैं कि जो ओनर आपको सेल कर रहा है वो उसी के नाम प्रॉपर्टी है या नहीं है। और मैं जो मैंने जो अभी आपको बोला पिछले तीस साल की आपको ये चेक करना है कि ये जो ट्रांजेक्शन हुई हैं पिछले तीस साल में, इसका मतलब है कि जो प्रॉपर्टी का टाइटल है पिछले तीस साल में किस से किस व्यक्ति को मिलता आ रहा है, पिछले तीस साल में ये प्रॉपर्टी कितनी बार ट्रांसफ़र हुई है, तो ये आप कैसे पता करेंगे। ये प्रॉपर्टी का ट्रांजैक्शन आप टाइटल का ट्रांज जो जितने भी ट्रांजैक्शन हुई हैं ये आप पता कर सकते हैं। जो भी आपका वहाँ पर की जो भी एक वहाँ की तहसील होती है वहाँ पर जाकर जहाँ पर भी प्रॉपर प्रॉपर्टी का गवर्नमेंट रिकॉर्ड होता है, बट नंबर वगैरह बताकर वहाँ की जो आप जमाबंदी है आप उसको निकलवा सकते हैं। उस जमाबंदी की प्रॉपर जो एंट्रीज़ है आप उनको चेक कर सकते हैं। उन प्रॉपर एंट्रीज़ को चेक करने के बाद आपको पता चल जाता है कि वो पिछले तीस साल में किस पर्सन से किस पर्सन को ट्रांसफ़र हुई है। वहाँ पर हर पर्सन का नाम होगा, हर ओनर का नाम होगा, जिन जिन के थ्रू ये प्रॉपर्टी है जो शिफ्ट होती आ रही है। तो काफ़ी एरियाज़ में इसको जमाबंदी बोलते हैं। ये स्टेट टू स्टेट वेरीफाई करता है कि किसी एरिया में कुछ बोलते हैं, किसी एरिया में इसको कुछ और बोलते हैं। तो आप जमाबंदी को चेक करके उसमें प्रॉपर एंट्रीज चेक कर सकते हैं और पिछले तीस साल में कहाँ कौन सी ट्रांजेक्शन हुई आप उसको चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक पॉइंट तो आ जाता है ये। अब यहाँ पर हम सेकंड बात करते हैं, जो भी एक म्यूनिसिपैलिटी एरिया है, आप सबका एक म्यूनिसिपैलिटी एरिया होता है, उसमें हाउस टैक्स पे किया जाता है। उसमें जो हाउस टैक्स पे किया जाता है उसमें जो डिटेल होती है हाउस ओनर की, वो आप जाकर चेक कर सकते हैं कि जो हाउस ओनर की डिटेल है वो ओनर का नाम वही है जो आपको प्रॉपर्टी सेल करने की ट्राई कर रहा है, का नाम है जो आपको प्रॉपर्टी सेल करने की ट्राई कर रहा है उसका नाम है या नहीं है। तो आप जाकर आपके पास ये एक प्रूफ और हो जाता है कि आप प्रॉपरली जाकर वहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी यहाँ पर जो अनदर पॉइंट है, अनदर पॉइंट ये है अभी यहाँ पर जो पॉइंट आ जाता है, काफ़ी बार क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ जो पावर ऑफ अटॉर्नी के बेस पे ही सारी ट्रांजेक्शन हो जाती है, सारी पेमेंट पे कर दी जाती है और ये समझा जाता है कि सिर्फ जो मुख्तियारनामा, जिसको हम सिंपल लैंग्वेज में बोलते हैं, मुख्तियारनामा ही सफिशिएंट है प्रॉपर्टी खरीदने के लिए, प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करने के लिए। But this is totally illegal. जो मुख्तियारनामा है उसके ऊपर आप प्रॉपर अपनी प्रॉपर्टी को इन फ्यूचर सेल नहीं कर सकते और जो भी ये ट्रांजैक्शन होगी, अगर आप किसी से only on the basis of the मुख्तियारनामा कोई भी प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं तो वो प्रॉपर्टी है जो वैलिड ट्रांजैक्शन नहीं कंसीडर होगी। उस प्रॉपर्टी के बेस पे आप फ्यूचर में भी किसी को भी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। तो आपको सिर्फ मुख्तियारनामा के बेस पे प्रॉपर्टी नहीं लेनी है, क्योंकि उसकी कोई प्रॉपर वैलिडिटी नहीं है, प्रॉपर कोई उसकी लीगल वैल्यू नहीं है। तो इस वजह से आप फ्यूचर में उस प्रॉपर्टी को कहीं और ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पर बात आती है, जब आप कोई भी प्रॉपर्टी खरीदते हैं, जैसे कि आप एक टोकन अमाउंट देते हैं, जिसको काफ़ी बार बयाना भी बोला जाता है, जब आप कोई भी टोकन अमाउंट देते हैं, बयाना देते हैं, तो उस टाइम को, क्योंकि बयाना देने के बाद कुछ एक स्पेसिफिक टाइम रखते हैं हम कि इतने टाइम के बाद इस प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री करवा ली जाएगी और इतना जो टोटल अमाउंट बचा है उसको उस डेट पर ही दे दिया जाएगा। तो अगर ऐसा हो सकता है कि इन फ्यूचर आपका जो भी आपके साथ ट्रांजेक्शन कर रहा है, जो भी आपको प्रॉपर्टी सेल कर रहा है, इन फ्यूचर वो मुकर जाए, बयाने के टाइम, टोकन के टाइम आपने जो अमाउंट दिया, तो सबसे पहले आपको एज ए प्रूफ वहाँ पर क्या करना है, एक एग्रीमेंट रखना है। उस एग्रीमेंट में आपको जो भी बेसिक डिटेल्स हैं वो सारी फिल करनी है, तो आपके पास ये प्रूफ हो जाता है कि आपने उस प्रॉपर्टी का जो बयाना है वो दे चुके हैं और आपके पास एक एग्रीमेंट हो गया। इन फ्यूचर आप इस प्रॉपर्टी को प्रॉपर तरह से रजिस्टर करवा के आप उसके साथ डील कर सकते हैं। और फ्रेंड्स एक पॉइंट यहाँ पर ये आ जाता है, अब अनदर पॉइंट जो है, अब अनदर पॉइंट यहाँ पर ये है कि आप अगर कोई भी प्रॉपर्टी लेते हैं तो आप ट्राई कीजिए छोटा मोटा लोन है, जो हाउस लोन होता है वो लेने की ट्राई करें, क्योंकि जब आप बैंक से लोन लेते हैं किसी भी प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग तो बैंक है जो उन डॉक्यूमेंट्स को प्रॉपर तरीके से वेरीफाई करता है, प्रॉपर बैंक है जो वेरीफाई करता है। और बैंक के वेरीफिकेशन करने के बाद वहाँ पर मोस्टली ये हो जाता है कि टाइटल में किसी भी तरह की कुछ भी मिस्टेक नहीं मिलती है और वो प्रॉपर जो ऑथेंटिक टाइटल होता है वो आपके फेवर में हो जाता है। तो हो सकता है आप हाउस लोन लेने की ट्राई करें, जब भी आप कोई थोड़ा बहुत ही अमाउंट बेशक आप लेने की ट्राई करें, जिससे कि प्रॉपर वेरिफिकेशन पॉसिबल हो पाए। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आ जाता है, अगर आपको कुछ भी ऐसी लाइबिलिटी आपकी लैंड के ऊपर जिसको आप परचेज़ करने जा रहे हैं, आपको पता करना है कि उसके टाइटल के ऊपर किसी भी तरह का कुछ भी लाइबिलिटी अराइज नहीं होती है, तो आप उसको कैसे पता कर देते हैं, कैसे पता कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, जो भी आपका गवर्नमेंट रिकॉर्ड वाला ऑफिस है अपने अपने एरिया का, जहाँ पर की प्रॉपर्टी की जो रजिस्टर्ड डीड होती हैं, वहाँ जाकर आप फॉर्म नंबर ट्वेंटी टू है उसको जाकर फिल कर सकते हैं। तो उसके थ्रू आपको पता चल जाएगा जो वो प्रॉपर्टी है जिसके रिगार्डिंग हम ट्रांजेक्शन करने जा रहे हैं, परचेज़ करने जा रहे हैं, उसकी जो टाइटल है उसके ऊपर किसी भी तरह का, उसके मालिक के, प्रॉपर्टी के मालिक के ऊपर, उस प्रॉपर्टी के ऊपर मालिक ने किसी भी तरह का कोई भी लोन नहीं लिया है, उस पर किसी भी तरह का कोई भी टैक्स या किसी भी तरह की अदर लाइबिलिटी, मॉर्टगेज एक्सेट्रा नहीं है। तो इस जब आपको इसके थ्रू जब ये सब पता ही चल जाएगा और अगर उनके पास रिकॉर्ड है तो वो आपको प्रॉपर रिकॉर्ड देंगे, और जब आपको ये सब पता चल जाता है आप उस प्रॉपर्टी को बेझिझक परचेज कर सकते हैं फ्रॉम that ओनर। तो अब फ्रेंड्स यहाँ पर जो अनदर पॉइंट आ जाता है, अनदर पॉइंट ये आ जाता है, जब भी आप कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो आप उस प्रॉपर्टी पे जा, उस प्रॉपर्टी पर्सनली विजिट करें जाके, आप उस प्रॉपर्टी पे पर्सनली विजिट करें, क्योंकि बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं जहाँ पर कि टेनेंट होते हैं, टेनेंट नहीं होते तो यह वैसे ही काफ़ी टाइम से अगर कोई प्लॉट खाली पड़ा है, ओनर ने उसको बहुत टाइम से संभाला नहीं है और अब आपको वो सेल करने की ट्राई कर रहा है, लेकिन वहाँ पर काफ़ी टाइम से किसी ने कब्जा किया हुआ है, आपको वहाँ जाकर पर्सनली विजिट कर ये देखना है कि कहीं ये वहाँ पर एडवर्स पोजेशन का केस ना हो, क्योंकि अगर ये एडवर्स पोजेशन का केस और बारह साल से ज़्यादा का समय हो चुका है तो वहाँ पर ऑटोमेटिकली जो एडवर्स पोजेसर है उसके ही हक में है जो प्रॉपर्टी का टाइटल चला जाता है, ऑटोमेटिकली वो ही उस प्रॉपर्टी का ओनर बन जाता है। तो आपको स्पेसिफिकली वहाँ जाकर चेक करना है कि वहाँ पर कोई एडवर्स पोजेशन का केस तो नहीं है। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये जो पॉइंट्स है मैंने आपको बताया कि आपको इन सब बातों का बेसिकली आपको इन सब बातों का ध्यान रखना पड़ेगा वहाँ पर। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं कि जब भी आप ये सारी ट्रांजेक्शन्स करते हैं, जब भी आप ये सारी ट्रांजेक्शन्स करते हैं और कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि एग्रीकल्चर लैंड है, तो आपको अगर एग्रीकल्चर लैंड पे कुछ भी आप प्लॉट वगैरह खरीदने जा रहे हैं, जो ओनर है उसका वो आपको बेचने जा रहा है, तो आपको वहाँ पर चेंज ऑफ यूज़र सर्टिफिकेट होता है, एक सी ओ you certificate होता है, आपको वो प्रॉपर वेरीफाई करना है, आपको वो ओनर से मांगना है कि मुझे वो सर्टिफिकेट देखना है। अगर वो सर्टिफिकेट है तभी ही आप एग्रीकल्चर लैंड पर कोई भी प्लॉट खरीदने की सोचें। अगर कोई फ्लैट खरीदने जा रहे हैं उस प्रॉपर्टी पे तभी आप उस फ्लैट को खरीदें, क्योंकि अगर वहाँ पर सी ओ you certificate नहीं है तो वो जो प्रॉपर्टी होती है वो किसी भी रेजिडेंशियल पर्पज़ के लिए या फिर किसी भी कमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज़ नहीं की जा सकती। वहाँ पर कोई भी बिल्डिंग नहीं बना जा, बनाई जा सकती फॉर रेजिडेंशियल पर्पज़ और फॉर कमर्शियल पर्पज़। ये स्पेशली किस केस में बता रही हूँ मैं आपको, ये एग्रीकल्चर लैंड के पर्पज़ में है, वहाँ पे आपके सी ओ you certificate देखना है। अब आ जा, बात आ जाती है कोई भी ऐसा बड़ा प्रोजेक्ट है जहाँ पर आप प्रॉपर्टी खरीदने जा रहे हैं जो कि फ्लैट के फॉर्म में भी हो सकती है, तो वहाँ पर आपको क्या देखना है, वहाँ पर आप, वहाँ पर आपको सबसे पहले तो ये देखना है, मान लो प्रॉपर्टी ज़मीन किसी और की है, कंस्ट्रक्ट कोई और कर रहा है, सेल एंड परचेज कोई और कर रहा है आपके साथ, ठीक है, तो जो भी वो पर्सन है, जो कॉन्ट्रैक्टर है, जो वहाँ पर कंस्ट्रक्ट कर रहा है बिल्डिंग और जो सेल एंड परचेज कर रहा है, आपको उसका पावर ऑफ अटॉर्नी एक सर्टिफिकेट होता है वो देखना है कि इसके पास ये सब करने की पावर ऑफ अटॉर्नी है। और गवर्नमेंट, क्योंकि जो ये पावर ऑफ अटॉर्नी का सर्टिफिकेट कंस्ट्रक्टर को मिलता है ना, जो भी कॉन्ट्रैक्टर होता है, उसको गवर्नमेंट के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है उनको फॉलो करना पड़ता है। जब वो उनको क्लियर कर देता है उसके बाद ही उसको ये सर्टिफिकेट मिलता है। तो फ्रेंड्स आपको एक ये सर्टिफिकेट चेक करना, अगर ऐसा केस है लैंड किसी और की है और फ्लैट कोई और बना रहा है तो आपको चेक करना है। एक आपको वहाँ पर अंदर सर्टिफिकेट होता है, जब भी किसी भी फ्लैट का कोई भी पोजेशन होता है, कुछ भी होता है तो पोजेशन लिया जाता है, वहाँ पे ऑक्यूपाई किया जाता है, तो आपको ऑक्यूपेशन वहाँ पर आपको पोजेसरी सर्टिफिकेट होता है और एक ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट होता है, वहाँ पर आपको वो चेक करना है। उन दोनों को चेक करने सर्टिफिकेट है वो चेक करने के लिए बोला मैंने आपको। और इसके साथ साथ आपको वहाँ पर देखना है कि कार पार्किंग का सर्टिफिकेट, हाँ जी, बहुत सारे वहाँ पर जो बिग सिटीज़ होती हैं वहाँ पर कार पार्किंग का बहुत बड़ा इशू होता है, तो वहाँ पर कार पार्किंग का जो सर्टिफिकेट है वो दिया जाता है। आपको कार पार्किंग का सर्टिफिकेट है वो भी डिमांड करना है। अगर आप कोई भी ऐसे बिग प्रोजेक्ट एरिया में कुछ भी आप ऐसे प्रॉपर्टी खरीदने जा रहे हैं जहाँ पर कि कार पार्किंग बहुत बड़ा इशू है, वहाँ पर आपको कार पार्किंग सर्टिफिकेट के लिए भी वहाँ पर आपको डिमांड करनी है। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हो जाता है बिग सिटीज़ की बात कि वहाँ पर आपको इन इन सर्टिफिकेट्स का ध्यान रखना है, स्पेशली जिसमें कि एक कार पार्किंग का सर्टिफिकेट भी आ जाता है। तो इन सब, अगर ये मैंने आपको जैसे इसमें छोटी सिटीज़ से लेकर बड़ी सिटीज़ का बताया, एग्रीकल्चर लैंड का बताया, फ्लैट्स के रिगार्डिंग भी बताया मैंने आपको, तो आपको इन सब बातों का ध्यान रखना है। और जब आप इन सब बातों का ध्यान रखेंगे तो होप सो आप किसी भी तरह की किसी भी झंझट से बच सके, कुछ भी इलीगल ट्रांजैक्शन से बच सकें, कुछ भी इलीगल प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र से बच बच सकें। तो फ्रेंड्स होप सो आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो please like this video, share this video and subscribe my channel. और अगर आपको कोई भी डाउट हो please do mention in my comment box. Thank you so much.